शायद आप सब लोग एग्री ना करें, लेकिन जो Electric Scooter है वो कहीं ना कहीं petrol स्कूटर की जगह ले रहा है और सड़कों पर भी जो Electric Scooters है वो बहुत तेजी से अपनी जगह बना रहे हैं। और हाँ, मैं यहाँ सिर्फ एक कंपनी की बात नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे ओला की बात कर लूँ, एथर की बात कर लूँ, आपकी टीवीएस की बात कर लूँ, यहाँ तक कि बजाज जैसी कंपनी भी यहाँ पर है। और तो और जो ट्रेडिशनल ऑटो मेकर्स है जैसे कि हीरो हो गई, वो अपनी Vida लेकर आ रही है, यहाँ तक कि रॉयल एनफील्ड भी अब इलेक्ट्रिक वर्जन यहाँ पे क्रिएट कर रही है। तो आप ये तो देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिक मार्केट बहुत ज्यादा तेजी से इवॉल्व हो रहा है, लेकिन क्या वाकई में petrol स्कूटर को खत्म कर पाएगा? अक्सर जब भी मैं Electric Scooter के बारे में बात करता हूँ, लोगों के काफी सारे सवाल आते हैं, क्या ये सेफ है, क्या वाकई में इतना सस्ता रहेगा, क्या बैटरी की जो रिप्लेसमेंट कॉस्ट है क्या ये वाकई में इतनी ज्यादा पड़ेगी? पिछले दो साल से मैं भी खुद एक Electric Scooter को यूज कर रहा हूँ, ये टेस्ट करने के लिए लंबे समय तक कैसे चलता है, और काफी सारी कंपनी से भी मैंने बात करी है ये देखने के लिए कि एग्जैक्टली में उनके प्लान्स क्या है। और देख के ऐसा लग रहा है कि आप मान के रखिए कि आने वाले समय में Electric Scooter जो रहेंगे वो petrol स्कूटर को तो पीछे यहाँ पे छोड़ ही देंगे। यहाँ पे मैं सिर्फ टू व्हीलर्स के बारे में स्पेसिफिकली बात कर रहा हूँ, क्योंकि फोर व्हीलर में अभी भी इलेक्ट्रिक को अच्छे तरीके से आने में काफी टाइम यहाँ पे लग जाएगा। लेकिन सबसे पहले जब भी मैं अगर किसी Electric Scooter के बारे में बात करता हूँ तो हमेशा दिमाग में एक चीज आती कि वाकई में इसे चला पाना सस्ता पड़ता है, क्योंकि जब भी हम कंपैरिजन करते हैं ना petrol और इलेक्ट्रिक का, तो हम बिजली की जो यूनिट्स होती है उसको कंपेयर करते हैं petrol के प्राइसेस से। Petrol ज्यादा महंगा है, बिजली की यूनिट सस्ती पड़ती है, वहां पे चलाना सस्ता पड़ता है, तो रनिंग कॉस्ट तो कम है, ये सब हम जानते हैं। लेकिन इसके बाद जो सबसे बड़ा आर्ग्यूमेंट आता है लोगों का, वो आता है कि यहाँ पे बैटरी की कॉस्ट का क्या, यार पांच साल बाद तो बैटरी खराब हो जाएगी, उसके बाद बदलवानी पड़ेगी, फिर अस्सी हजार की बैटरी आएगी। बात पार्शियली सही है, पूरी तरीके से सही नहीं है। नई बैटरी आएगी, महंगी आएगी अभी के प्राइस पॉइंट पे, पांच साल बाद कीमतें कम हो चुकी होंगी तो उसके बाद बैटरी की प्राइस भी कम होगी। इसके साथ दूसरी चीज, क्या पांच साल बाद बैटरी बदलवानी ही पड़ेगी? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अक्सर जो बैटरी बदलवाने की जो प्रॉब्लम जिन स्कूटर्स में आती थी वो ज्यादातर लेड एसिड बैटरीज के साथ चलते थे। कुछ सालों के अंदर उनकी बैटरी जो रहती थी उसकी दम निकल जाती थी, उसके अंदर वो इतना चार्ज स्टोर नहीं कर पाती थी, जिस कारण से वहां पर जरूरत पड़ती थी बैटरी रिप्लेसमेंट की। यहाँ पे जो लिथियम आयन बैटरीज है उनके जो सेल यूज कर रहे हैं वो काफी हाई क्वालिटी की है। इवन बैटरी पैक को इंडिया में डिजाइन किया जा रहा है। इवन इसके बीएमएस जो कि बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम होता है, जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है चार्जिंग और डिस्चार्जिंग के लिए, और उसकी जिम्मेदारी रहती है कि लंबे समय तक बैटरी की हेल्थ अच्छी रखे। इसी वजह से यहाँ पे जो बैटरी लाइफ रहेगी वो आपको लंबे समय तक देखने को मिलेगी। कुछ एग्जांपल्स लेता हूँ। ओला जैसी कंपनी दो साल पहले तक तीन साल की बैटरी लाइफ देती थी, फिर उन्हें लगा कि दो साल का एक्सटेंशन दिया जा सकता है, एक्सटेंडेड वारंटी बेची जा सकती है, पांच साल हो गई। उसके बाद हाल ही में उन्होंने जितने भी स्कूटर डिलीवर कर रहे हैं सबके अंदर आठ साल की वारंटी और अस्सी हजार किलोमीटर डिलीवर कर रहे हैं। इससे पहले सेम काम एथर ने भी किया था, जिसके अंदर उन्होंने पांच साल की वारंटी प्रोवाइड करी थी। उससे भी पहले रिवोल्ट जैसी कंपनी ने आठ साल की वारंटी सबसे पहले मार्केट के अंदर लाई थी। कहने का मतलब यह कि लिथियम आयन बैटरी उतनी ज्यादा तेजी से डिग्रेड नहीं होती जितना उसे यूज किया जाता है। अगर आप उसे रफ यूज करोगे, ज्यादा चलाओगे, डिग्रेडेशन ज्यादा होगा, लेकिन नॉर्मल यूज करोगे, नॉर्मल घर पे चार्ज करोगे, फास्ट चार्जिंग का ज्यादा यूज नहीं करोगे, आप पांच साल के आठ साल, आठ साल तो क्या दस साल भी यहाँ पे निकाल सकते हो, क्योंकि बैटरी उतनी तेजी से डिग्रेड नहीं होती। इवन बैटरी के अंदर जो डिग्रेडेशन होगा ना, वो ये होगा कि हंड्रेड परसेंट से गिर के हो सकता है बैटरी नाइंटी फाइव, नाइंटी या वर्स्ट केस में अस्सी या पचासी परसेंट हो जाए। अगर अभी आपको रेंज अगर सौ किलोमीटर मिल रही है तो पांच सात साल के बाद वही सौ किलोमीटर की रेंज नाइंटी, अस्सी, पचासी किलोमीटर हो जाएगी और तब भी वो स्कूटर यहाँ पे यूजेबल रहेगा। ऐसा नहीं रहेगा कि आपने स्कूटर बिल्कुल यूजलेस हो गया। अगली चीज होती है सबसे बड़ा फैक्टर यहाँ पे फायर इंसिडेंट का। आज भी काफी सारे लोगों को लगता है कि यहाँ पे electric scooter जो रहते हैं वहां पे जो फायर होती है वो बैटरी के थ्रू लगती है। अब मैं आपको बता देना चाहता हूं, आज के समय में 2024 में बैटरी के स्टैंडर्ड्स इतने ज्यादा सेफ है कि बैटरी के अंदर आग लगने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा कम है। बैटरी से रिलेटेड जो फायर इंसिडेंट होते हैं वो बहुत ही ज्यादा कम होते हैं। एग्जैक्टली में ज्यादातर जो फायर इंसिडेंट होते हैं इनके पीछे का रीजन होता है शॉर्ट सर्किट का। कोई भी अगर आप वीडियो देखेंगे जहां पर आग लगी, या तो आगे लगी होगी या तो पीछे लगी होगी। एग्जैक्टली में ज्यादातर जो स्कूटर्स यहाँ पे यूज की जाते हैं उनके अंदर बैटरी को फ्लोर बोर्ड के अंदर रखा जाता है ताकि सेंटर ऑफ ग्रेविटी व्हीकल की नीचे रखी जा सके, जिससे जो व्हीकल है वो जमीन से चिपक कर चले। और ज्यादातर जो फायर इंसिडेंट होते हैं ना वो कई बार आपके शॉर्ट सर्किट के कारण देखने को मिलते हैं। अब इसके मल्टीपल रीजन हो सकते हैं, किसी ने कहीं बाहर से एक्सेसरी को फिट करवाया, गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ, कोई वायर कट गई, किसी ने वायर काट दी, काफी सारी चीजें रहती है। और इन्हीं सब इंसिडेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए गाड़ी को उस तरीके से डिजाइन किया जाता है, कहीं भी कोई शॉर्ट सर्किट हो, कहीं भी कुछ इलेक्ट्रिक के अंदर कोई चीज हो ना, पूरी गाड़ी को डिसेबल यहाँ पे कर दो, गाड़ी को कोई यहाँ पे यूज कर ही ना पाए, क्योंकि वो सेफ्टी उनके लिए ज्यादा प्रायोरिटी रहती है। इसके साथ ही काफी सारे लोग इसको ब्लेम करते हैं कि यहाँ पे हीट वेव के कारण हो रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। यहाँ पर जो बैटरी सेल्स यूज किए जाते हैं ना, उनका जो बर्निंग का टेम्परेचर होता है वो बहुत ज्यादा होता है। मैंने खुद ने 50 डिग्री सेल्सियस में स्कूटर्स को टेस्ट किया है चेक करने के लिए क्या वाकई में हीटिंग का इतना बड़ा इंपैक्ट पड़ता है, जबकि ऐसी बात नहीं है। यहाँ पे बैटरी पैक को ऐसे डिजाइन किया जाता है कि नॉर्मली जो एम्बिएंट टेम्परेचर है वहां पर भी कूल रहा है। एग्जैक्टली में जो हीटिंग यहाँ पे जो ज्यादा कॉज होती है ना वो होती है मोटर के अंदर, क्योंकि मोटर के अंदर इलेक्ट्रिकल एनर्जी आपकी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है और वहां पे हीट लॉस होता है, जिस कारण से मोटर गर्म होती है। और मोटर कंट्रोलर मोटर के अंदर जब गर्मी ज्यादा होती है तो इसी वजह से आपको जो हीटिंग इश्यूज है वहां देखने को मिलते हैं। इसी को सॉल्व करने के लिए एथर जैसी कंपनी ने एक डेडिकेटेड फैन लगाया यहाँ पे ताकि वो मोटर को ठंडा कर सके, बैटरी को नहीं। और इसी वजह से एक और मिसकंसेप्ट यहाँ पर सामने आता है, वो आता है NMC vs LFP का। NMC बैटरी को सिर्फ इसलिए यूज किया जाता है क्योंकि वो छोटी रहती है, ज्यादा चार्ज स्टोर कर सकती है, स्कूटर्स बाइक्स के लिए परफेक्ट है। और LFP बैटरी को इसलिए यूज किया जाता है क्योंकि उसे लंबे समय तक यहाँ पे चलना रहता है। अगर आप फोर व्हीलर यूज कर रहे हो तो वहां पे आप उसे लंबे समय तक यूज करोगे, आप कई हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर से चलाने वाले हो, हाई स्पीड पे चलाने वाले हो, गाड़ी के अंदर एसी चलाओगे तो वहां पे लोड ज्यादा रहेगा, वहां पे हीटिंग ज्यादा हो सकती है।
लेकिन जो एनएमसी बैटरी स्कूटर्स के अंदर यूज की जाती है वो सिर्फ इसलिए यूज की जाती है ताकि आप उसे शॉर्ट डिस्टेंस तक चलाओगे, उसके बाद उसको बंद करके रख दोगे, और उसको अगर आपने गाड़ी को एक बार पूरा चला भी लिया तो भी आप क्या ज़्यादा से ज़्यादा सौ या डेढ़ सौ किलोमीटर ही चला पाओगे, उससे ज़्यादा यहाँ पे चला ही नहीं पाओगे। ऊपर से वहाँ पे जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट रहती है वो उतनी ज़्यादा होती नहीं, तो कॉन्स्टेंट ड्रेन जो रहता है वो भी नहीं होता। कहने का मतलब यहाँ पर यह कि वो बैटरी भी सेफ है, उसको स्कूटर्स के लिए डिजाइन किया गया है और वहाँ पे वो बहुत अच्छे तरीके से आज के समय में भी चल रही है और आने वाले समय में भी चलती रहेगी। एलएफपी बैटरी के बहुत ही कम चांसेस है कि बहुत बड़ा मेन स्ट्रीम यहाँ पे मार्केट ले ले, फिर भी कुछ चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलती रहेंगी। इसके साथ ही एक बात बता देता हूँ कि आज के समय में जितने भी Electric Scooter है ना, सबके अंदर आपको किसी ना किसी टाइप का डिस्काउंट डील देखने को मिल रही है। तो उसके पीछे का रीजन ये है कि थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले इन कंपनीज की जो सब्सिडी है वो चलती रहेगी और फर्स्ट अप्रैल के बाद ये सब्सिडी यहाँ पे बंद हो जाएगी। कहने का मतलब है कि जो फेम टू सब्सिडी रहती है अभी कंपनीज को मिल रही है, हर स्कूटर की सेल पे मिल रही है, और ज़्यादातर जो कंपनीज है ये अपनी जो सेल्स होती है वो बूस्ट करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा यूनिट्स बेचने के लिए। लेकिन देखने वाली बात हो कि फर्स्ट अप्रैल के बाद अगर इन कंपनीज ये अपने प्राइसेस को हाइक करती है तो उसमें कितना इंपैक्ट पड़ता है, क्योंकि ग्लोबल लेवल पर जो सप्लाई रहती है लिथियम वाली बैटरीज की वो काफी ज्यादा तेजी से इंक्रीज हुई है, जिस कारण से प्राइसेस ड्रॉप हुए और इन कंपनीज को अब इतना महंगा नहीं पड़ता कि स्कूटर बनाना या बाइक बनाना, अब इनके लिए मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट तेजी से यहाँ पे डिक्रीज हुई है। इसी के साथ ही यहाँ पर ऑलरेडी इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग होगी सेल्स की, वो भी धीरे धीरे शुरू हो जाएगी और भी काफी सारी कंपनीज जो अपने जब सेल्स इंडिया में बनाएंगी तो उसके बाद प्राइस और रिड्यूस होगा। खैर सेल और बैटरी इन सब के बारे में बात करें, लेकिन एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है चार्जिंग का। चार्जिंग का क्या, देखो सिंपल सी बात है कि Electric Scooter को अगर आपको यूज करना है तो यहाँ पे आप होम चार्जिंग का ज्यादा से ज्यादा यूज कर रहे हो तो बेटर होगा, क्योंकि अगर आप लोगों ने यहाँ पे फास्ट चार्जिंग यूज करने जाओगे लंबे समय तक ज्यादा से ज्यादा तो बैटरी के अंदर डिग्रेडेशन ज्यादा हो सकता है। यहाँ पे फास्ट चार्जिंग तब रिकमेंड की जाती है जब आप बाहर हो, आपको अर्जेंट नीड है, टॉप अप कर रहे हैं तब आप यूज कर रहे हैं, लेकिन घर आओ, शाम को आओ, चार्जिंग पे लगाओ, सुबह निकालो चार्जिंग से निकल पड़ो, ये सबसे सिंपल तरीका रहता है और ये बिल्कुल ही सेफ तरीका, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। इवन ओवरनाइट चार्जिंग किसी भी कंडीशन में काफी ज्यादा सेफ रहती है। ये one of the most easiest method है और बहुत ही कन्वीनियंट मेथड रहता है। हालांकि यही एक ऐसी चीज है जो फोर व्हीलर्स के साथ इतनी ज्यादा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि फोर व्हीलर में बैटरी का साइज बहुत ज्यादा बड़ा होता है और उनको चार्ज करने में भी बहुत ज्यादा टाइम लगता है। इवन जो आउटडोर में फास्ट चार्जर्स होते हैं उनकी भी अवेलेबिलिटी काफी कम है और इसी वजह से जो चार्जिंग के अंदर जब तक रिवोल्यूशन नहीं आएगा तब तक इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर इंडस्ट्री में भी रिवोल्यूशन नहीं आ पाएगा। लेकिन इस चीज से इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स को कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए वो चीज हम यहाँ पे देख रहे हैं। और सिर्फ इतनी बात नहीं है, अगर मैं एक petrol स्कूटर और एक Electric Scooter कंपेयर करूं तो डेफिनेटली इंडिया में जो Electric Scooter है वो definitely smart electric scooter है। एंड्रॉइड ओएस पे चलते हैं, कहीं में स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर भी आता है, आपको नेविगेशन भी देखने को मिलता है। यहाँ पे इंटरेस्टिंग फीचर है जैसे कि ऑटोमेटिक हिल होल्ड देखने को मिलता है, रिवर्स मोड देखने को मिलता है, क्रूज कंट्रोल तक आ गया है यहाँ पे, बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे फीचर्स जो अपडेट से इन लोगों ने स्मार्ट फीचर बनाए हैं। इसके साथ ही बात करें तो स्मार्ट Electric Scooter तो यहाँ पे चलते रहेंगे, लेकिन Electric Scooter में बहुत ज्यादा नए प्रोडक्ट्स भी आने वाले हैं। जैसे कि एथर अपनी नेक्स्ट मंथ रिस्टा स्कूटर को निकालने वाली है। ऐसे ही जिन लोगों को एक अपार्टमेंट में रहते और बार बार चार्ज नहीं कर सकते एक Electric Scooter को, उनके लिए रिमूवेबल बैटरी के लिए हीरो ने अपनी Vida निकाली है, जिसके अंदर रिमूवेबल बैटरी होती है, आप अपने घर पे ले जाके उसे चार्ज कर सकते हो। और आप एक खुद बात बताइए कि अगर Electric Scooters मार्केट में अगर पॉपुलर नहीं हो रहे होते तो क्यों जो पुरानी ट्रेडिशनल ऑटोमोबाइल कंपनीज है ये क्यों petrol का रास्ता छोड़ के इलेक्ट्रिक के ऊपर क्यों भाग रही है। हाल ही में बात करें तो रिपोर्ट्स आते हैं कि होंडा भी अपने मल्टीपल Electric Scooters को निकालने वाला है। रॉयल एनफील्ड जैसी कंपनी जिसकी बाइक्स इतनी पॉपुलर है, उसे ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि वो अपने खुद की एक इलेक्ट्रिक बाइक को यहाँ पे डेवलप कर रहा है। बजाज का जो चेतक स्कूटर petrol के अंदर इतना ज्यादा पावरफुल था, उसको वो इलेक्ट्रिक के अंदर लाया, उसके अंदर भी वो नए वर्जन यहाँ पे निकाल रहे हैं। ये मैं बात सिर्फ ट्रेडिशनल ऑटोमेकर्स की कर रहा हूँ। इवन टीवीएस की बात करें, ये कंपनी पिछले एक साल से लगातार सेकंड पोजीशन पर आ रही है और टीवीएस जो है वो प्राइमरली petrol गाड़ी बनाने वाली कंपनी है, वो भी इलेक्ट्रिक के अंदर कूदी। इससे समझ में आता है कि हर एक कंपनी को पता है कि इलेक्ट्रिक यहाँ पे फ्यूचर होने वाला है और वो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिक में यहाँ पे शुरुआत करने वाले हैं। और तो और मैं यहाँ पे स्टार्टअप्स की तो बात कर ही नहीं रहा हूँ, सिर्फ पुराने प्लेयर्स की बात करूँ वो ही इतना ज्यादा एग्रेसिव है। अगर मैं स्टार्टअप्स पे आ गया तो ऐसे तो बहुत सारी कंपनीज है जो यहाँ पे ऑलरेडी अपनी प्रोडक्ट्स निकालना शुरू कर दिया और धीरे धीरे और ज्यादा पॉपुलर होनी है। लेकिन इसी के साथ ही बात करें तो सिर्फ एक ऐसी चीज है जहां पे Electric Scooter में अभी भी बहुत बड़ी कमी है, वो उनका सबसे बड़ा डाउन साइड है और वो है सर्विस का। कई सारे लोग कहते हैं कि इस कंपनी की सर्विस खराब है, उस कंपनी की सर्विस खराब है। सच्चाई बात यह कि इलेक्ट्रिक two-wheeler इंडस्ट्री में सभी की सर्विस खराब है। हालांकि कुछ एक्सेप्शंस हो सकते हैं यहाँ पे जो काफी अच्छी सर्विस प्रोवाइड कर दे, लेकिन ज्यादातर जगह इसका बेकार ही है क्योंकि काफी सारे लोकली टेक्नोलॉजी नहीं है। इवन जो पुराने ट्रेडिशनल ऑटोमेकर्स है वो भी हर जगह अपनी सर्विस प्रोवाइड नहीं करते। इसका रीजन है कि टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा नहीं है। यहाँ पर कनेक्टेड डिवाइस को यूज किया जा रहा है, यहाँ पे मोटर है, बैटरी है, काफी सारी चीजें, और इसके लिए सर्विस इंजीनियर्स को एक्स्ट्रा ट्रेन करना पड़ता है। इसी वजह से सर्विस का जो एक्सपेंशन होता है ज्यादातर कंपनीज नहीं कर पाई, क्योंकि देखा तो पुराने ट्रेडिशनल petrol व्हीकल्स नहीं है ये, ये एक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है और इनकी टेक्नोलॉजी अलग होने के कारण लोगों को ट्रेन करना पड़ता है। इसी वजह से यहाँ पे काफी ज्यादा डिले आता है, क्योंकि मार्केट में जितनी तेजी से यहाँ पे Electric Scooter पॉपुलर हुए हैं उतनी तेजी से जो सर्विस इंजीनियर्स होते हैं जो इलेक्ट्रिक व्हीकल को ठीक करते हैं वो तेजी से ग्रो नहीं हुए। तो वो एक अलग चैलेंज है, क्योंकि कंपनी को अपने जो इंजीनियर्स होंगे, जो सर्विस टीम होगी, उसको दोबारा से ट्रेन करना पड़ेगा, क्योंकि उन लोगों को पता ही नहीं कि एग्जैक्टली व्हीकल में क्या है। और आज के समय में देखा तो टेक्नोलॉजी इतनी नहीं है कि अभी आप इसे सड़क के किनारे ठीक भी नहीं करवा सकते। दूसरे पुरानी कोई गाड़ी होती तो वो कहीं भी ठीक हो जाती है, लेकिन इनके साथ यही दिक्कत यहाँ पे जुड़ी हुई है। मेरे को लगता है कि आने वाले कुछ साल तक ये प्रॉब्लम रहेगी, कंटिन्यू रहेगी, कहीं जाने नहीं वाली। कुछ साल बाद तक जब धीरे धीरे Electric Scooter नॉर्मल हो जाएंगे तब ये प्रॉब्लम यहाँ पे धीरे धीरे सॉल्व हो जाए। सिर्फ यही एक चीज है। इसका मतलब ये नहीं कि बाकी सारी कंपनीज के ऊपर काम नहीं कर रही। सर्विस के बारे में हर एक कंपनी को पता है, हर एक कंपनी काम कर रही है, लेकिन रिजल्ट्स क्रिएट करने में बहुत टाइम लगता है। यही एक अंदर की बात थी।
बस बाकी की बात करें तो इंडिया में बहुत तेजी से यहाँ पे काम हो रहा है। इंडिया में आर एन डी के ऊपर इलेक्ट्रिक two-wheeler में बहुत काम हो रहा है, नए नए प्रोडक्ट्स देखने को मिलेंगे, इस साल नई चीजें देखने को मिलेंगी। अभी तक सर electric scooter का जमाना था, 2024 और 2025 में इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल का भी जमाना आने वाला है। और डेफिनेटली ये काम जो इस लेवल पर हो रहा है कि आप बिलीव नहीं कर सकते कि इंडिया से बाहर अब ऑलरेडी एक्सपोर्ट होना शुरू हो चुके हैं और, और ज़्यादा एक्सपोर्ट होंगे व्हीकल्स यहाँ पे, जिस कारण से मेड इन इंडिया जो electric scooter होते हैं आपको दुनिया भर में देखने को मिलेंगे। तो हाँ दोस्तों, ये सारी चीज़ें जो आज के समय में यहाँ पर हो रही है। बाकी अगर आप लोगों ने electric scooter वगैरह कुछ यूज़ करा तो नीचे अपना जो एक्सपीरियंस है कमेंट में बताना ना भूला, और वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब किए एक बार कहीं मत जाना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.